तो गाइस आपका क्लास टेंथ का एग्जामिनेशन कैंसिल कर दिया गया है, मतलब आप क्लास इलेवेंथ में एंटर कर चुके हैं। तो यदि आप क्लास इलेवेंथ में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स लेने की सोच रहे हैं तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। तो गाइस जब भी कोई स्टूडेंट क्लास टेंथ से क्लास इलेवेंथ में एंटर करता है और अगर वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स लेने की सोचता है तो उसके दिमाग में दो बातें होती है। पहला कि क्या वो सिर्फ अपने बोर्ड पर फोकस करे और दूसरा क्या वो बोर्ड के साथ साथ JEE की तैयारी भी करे। तो आपको मैं दोनों कैटेगरी के बच्चों को किस स्ट्रैटेजी से क्या फॉलो करना है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। पहले कैटेगरी में वो बच्चे हैं जो सिर्फ अपने boards पर फोकस करना चाहते हैं। तो इस कैटेगरी के बच्चों को मैं सजेस्ट करूंगा कि आप जब बोर्ड पर फोकस करना चाहते हैं तो आप ध्यान दें कि आपको एटलीस्ट 75% बोर्ड में लाना है। तो अगर आप एक साल बाद ड्रॉप लेने की सोचेंगे, फॉर एग्जांपल आपने 75% से कम लाया अपने boards में, क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड में, अब आप ट्वेल्थ के बाद एक साल ड्रॉप लेते हैं JEE की तैयारी करने के लिए, तो आपको दो टेंशन रहेगा। एक तो रहेगा एक साल आप JEE की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए, और दूसरा टेंशन रहेगा कि आपको 75% के लिए इंप्रूवमेंट एग्जामिनेशन भी देना पड़ेगा अगर आपका 75% पहले नहीं आया था तो। तो इस कैटेगरी के स्टूडेंट को अगर आप क्लास इलेवेंथ में हैं तो आपको शुरू से ही एनसीईआरटी का आपको बेसिक्स क्लियर करना है, आपको एनसीईआरटी प्योरली सॉल्व करना है। आपको ध्यान में रखना है कि आपका क्लास इलेवेंथ में स्कूल एग्जामिनेशन है, तो आपको स्कूल एग्जामिनेशन को अच्छे से देना है ताकि आप क्लास ट्वेल्थ में प्रमोट कर दिए जाए। अब ट्वेल्थ में आप प्रवेश कर चुके हैं तो अब आपको अपने ट्वेल्थ के boards पर 100% फोकस करना है। तो आपको करना क्या है, आपको मैथमेटिक्स के लिए और केमिस्ट्री के लिए प्योरली एनसीईआरटी को तैयारी करना है, मतलब एनसीईआरटी को आपको अच्छे से कर लेना है, पढ़ लेना है। और फिजिक्स के लिए आपको बेसिक्स मतलब अपने कॉन्सेप्ट्स पढ़ लेने हैं और क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं टुगेदर विथ से। तो फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, आप क्लास इलेवेंथ में उन बच्चों के लिए जो सिर्फ बोर्ड पर फोकस कर रहे हैं, तो क्लास इलेवेंथ में उन बच्चों को उतना पढ़ लेना है कि जितना वो क्लास इलेवेंथ का स्कूल एग्जामिनेशन पास कर जाए। पास करने के बाद जब वो क्लास ट्वेल्थ में आएंगे तो उनको अब 100% अपना boards पर फोकस करना है और स्कूल में जितने भी एग्जामिनेशन होंगे उनका प्री boards होगा, ये सारे उनको देने हैं। और उनको मैथमेटिक्स के लिए प्योर एनसीईआरटी और केमिस्ट्री के लिए प्योर एनसीईआरटी और फिजिक्स के लिए नॉर्मल कॉन्सेप्ट साथ साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं उनको टुगेदर विथ से। अब उस कैटेगरी के बच्चों के लिए आते हैं जो बोर्ड के साथ साथ अपनी JEE की भी तैयारी करना चाहते हैं। तो इन कैटेगरी के बच्चों को मैं कहूँगा कि आप अभी से प्रिपरेशन करना शुरू कर दें, आप क्लास 11 से ही शुरू कर दें, क्योंकि अभी आपका क्लास 11 स्टार्ट हो चुका है। मान के चलिए सेशन तो अप्रैल के टाइम में स्टार्ट होता है, तो आपको अभी से तैयारी करना स्टार्ट कर देना है। आपको एनसीईआरटी सॉल्व करना है और साथ साथ JEE का क्वेश्चन बैंक भी आपको सॉल्व कर लेना है। फॉर एग्जांपल आप एनसीईआरटी से जो चैप्टर बना रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप कोनिक सेक्शन बना रहे हैं, सर्कल बना रहे हैं, तो साथ साथ आपको क्वेश्चन बैंक से भी उन्हीं चैप्टर के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है ताकि जब JEE का एग्जामिनेशन हो तो आपको प्रॉब्लम ना हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको एक टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर लेना है। टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने से होगा क्या कि आपके एक कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप होता जाएगा। हो सकता है आपका प्रिपरेशन काफ़ी अच्छा हो, काफ़ी अच्छे से आप तैयारी कर रहे हो, लेकिन जब एग्जामिनेशन के टाइम आता है तो आप काफ़ी ज़्यादा नर्वस हो जाते हैं और एग्जामिनेशन में दिक्कत गलती कर बैठते हैं। तो आपको टेस्ट सीरीज देते रहना है ताकि आपका एक कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप होता रहे और जब एग्जाम आए तो आप उतना प्रॉब्लम फेस ना करें, आप कॉन्फिडेंस के साथ एग्जामिनेशन अपना दे। तो ये थे tips जो मैंने दो कैटेगरी के बच्चों के लिए दिया है। एक कैटेगरी वो जो सिर्फ बोर्ड पर फोकस करना चाहते हैं, दूसरा वो जो बोर्ड के साथ साथ अपनी JEE की भी तैयारी करना चाहते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।